मध्य प्रदेश के उज्जैन में लगातार हो रही बारिश से हालात बिगड़ते जा रहे हैं। शिप्रा नदी का जलस्तर अचानक बढ़ने से घाटों और सड़कों पर पानी भर गया है। नदी के उफान के चलते शिप्रा नदी का छोटा पुल डूब गया है, जिसमें आवागमन बाधित हो गया है। प्रशासन ने सुरक्षा के लिए रास्तों में बैरिकेडिंग की है और घाटों पर लोगों की आवाजाही पर पाबंदी लगा दी है। नदी के किनारे बने छोटे मंदिर भी जलमग्न होने के कगार पर है। सुरक्षा के मद्देनजर होमगार्ड के जवानों की तैनाती की गई है। उज्जैन के पुलिस अधीक्षक प्रदीप शर्मा ने बताया कि शिप्रा नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। इसके बावजूद कई लोग जान की परवाह किए बिना पुल पार करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे हादसे की संभावना बढ़ गई थी। शिकायत मिलने के बाद पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की और रास्ते बंद कर दिया गया है। स्थानीय सुरक्षा कर्मी बाबूलाल के अनुसार शिप्रा नदी का जलस्तर अभी भी बढ़ रहा है और निचले इलाकों में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। अधिकारियों का मानना है कि जलस्तर कम होने में इससे 1-2 दिन का समय लग सकता है। प्रशासन की टीमें पूरी तरह सतर्कता से हालात पर नजर रख रही हैं और किसी भी अनहोनी को रोकने के लिए पूरी तैयारी की जा रही है। देवास और इंदौर में भी भारी बारिश का सिलसिला जारी है, जिसके चलते मौसम विभाग ने कई जिलों में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। गुना, अशोकनगर, विदिशा, रायसेन, नर्मदापुरम, सीहोर और हरदा जैसे जिलों में 2024 मिलीमीटर तक बारिश दर्ज होने की संभावना है, जिससे इन क्षेत्रों में भी जलभराव और बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। भोपाल और अन्य क्षेत्रों में बारिश का सिलसिला फिलहाल थमने वाला नहीं है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 4 दिनों तक प्रदेश में भारी बारिश की संभावना बनी रहेगी। कई जलाशयों में पानी ओवरफ्लो हो चुका है और जल संसाधन विभाग के अधिकारी बांधों के गेट खोलकर पानी की निकासी कर रहे हैं ताकि बाढ़ की स्थिति से निपटा जा सके।